जहाँ पर मद्धिप्रदेश में मुस्लाधार बारिश की चेतावनी दी है मौसम भाग ने और कई जिलो में अलर्ट जारी किया है साथ में बताते हैं कि विदीशा, धतिया, भेंड अशोक नगर में जादा संभावनाएं हैं तेज बारिश की साथ में बोपाल, राइसें, सीहो, समित अने जिलो में अलर्ट भुजित किया है अने जिलो में भी भारिश की आशन का है और फसल, सुरक्षा और जनल जीवन पभावित को जिस्ते की हो सकता है किसानों को दिक्कत हो सकता है गंपीवन पभाविद को सकता है तुछ लधार बारिश कीया का रेड अलर्ट उच जिलों के लिए होसम भावने पुशित किया है आपको बता रहे हैं इसकी खास और आहम जानकारी मौसम से जुड़ी हुई लगातार आप देख रहे हैं कि मध्यप्रदेश में भारी वर्षा का दौर देखने को मिल रहा है मध्यप्रदेश के 15 जिलों में गराच चमक के साथ बहुत भारी वर्षा का अलर्ट मौसम भभाग ने फिर से जारी किया है आपको बता दें बुद्भार को 15 जिलों में गराच चमक के साथ भारी से भारी वर्षा जिसकी चेतावनी मौसम भभाग ने दी है चले हम आज साथ समवाद दाता दीपक सिंग जुड़ चुके हैं मौसम की अपडेट के लिए बात करेंगे दीपक जिस तरह से प्रदेश के कई सिलों में मंगलवार शाम को भी तेज बारिश हुई जिससे की पूरा हड़कंप मचा हुआ है चार दिन बाद हुई बारिश ने शेहरवासियों को भिगो दिया और फिर भी अब सवाल उठ रहा है कि फसलों का अब सवाल उठ रहा है जन जीवन अस्तिवस्त हो चुका है जिससे की जल भराव की सिती हो गई है अब अती वर्षा की वज़र से लोगों का जीना मुश्किल हो गया है अभी भी फिर से मौसम विभाग ने भारी वर्षा की चेतावनी दी है किस तरह का अपडेट मिल रहा है कब ये वर्षा का दौर थमेगा मौसम विभाग ने पहले ही अगले चार दिन तक बारिश होगी हाला कि पिछले दो दिन भौपाज हो साइस कही जागा पर काफी कम बारिश देशने में लेकिन जिस तरह से कर बारिश होई है बद्दिश की बार के तो मैंडला नरोजाबाद या ओमरिया इसके लावा बिलह कर दो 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 हो रही है इससे लोगों को नयाद मिल सकती है एक अच्छी खबार है क्यों जो है मिजाज उसका बदल चुका है कभी धूप निकलती है कभी बारिश होती है जिस तरह से लुका चीपी का खेल चल रहा है बरसात की वज़े से कई तरह की बिमारियां भी बढ़ गई है अस्पतालों में कई तरह के बिमारियों को लेकर जो की जनरल वायरस कह लीजिए उसको लेकर मरीज पहुंच रहे हैं तो अगर ऐसा ही बारिश का दौर देखने को मिला तो किस जो मुष्मारियों उनके मरीज बढ़े हैं और डॉक्तर के साथ तरह कहना है कि जो सावान देनों मरीज आते से उससे करी तीन से त्यार गुना मरीज देखने हो मिल रहे हैं और इसके लावा जो मच्छर उनके जलते जो डेंग हुए है यह कासी पहलता हो दिख रहा है यह क अच्छे होते हैं उनकी लगातार दोस्ति यारी है उनकी लोग जो डॉक्तर हैं वो सक्री हो चुके हैं और जो स्वाथ से भागे हैं कि इसके लिए अलग वाइड बनाएगा हैं कई वस्पिडल में लेकि उसके बाहर भी जिस तरह काफी खत्रे वाली बात है और इसको लेक की है राज के पूर्वनुमान से बतादने की मौसम बिभाग ने विदीशा, अशोक नगर, धतिया और अन्य शहरों में तेज बारिश की जेतावनी जारी की है और कुछ जिलों में गरत चमक के साथ बारिश होगी जिससे की जन जीवन प्रभावित होगा